Hyderabad की ओनर एक बार फिर से मैदान पर पूरी तरह परेशान नजर आई। उनकी टीम ने एक बार फिर से बेहद ही खराब प्रदर्शन किया और नए नवेले कप्तान भी हैदराबाद के प्रदर्शन को सुधार नहीं पाए। जी हाँ दोस्तों, आईपीएल का दसवां मैच लखनऊ सुपर जायंट्स और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के बीच लखनऊ के इकाना स्टेडियम में खेला गया था, जहां इस मैच में लखनऊ का प्रदर्शन काफी कमाल का रहा तो दूसरी तरफ हैदराबाद का प्रदर्शन उतना ही खराब रहा, जहां पहले मैच में भी उन्हें काफी करारी हार का सामना करना पड़ा था और इस मैच में भी कुछ ऐसा ही हुआ। और दोस्तों, ये हार देखकर उनकी मकान मालिकिन पूरी तरह हताश हो गई थी। जहां दोस्तों, आईपीएल के इस मुकाबले में हैदराबाद के नए कप्तान एडन मार्करम ने पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया था और जब हैदराबाद की टीम पारी की शुरुआत करने उतरी तो उनकी शुरुआत पारी में ही बेहद ही खराब हो गई थी, क्योंकि दोस्तों हैदराबाद के इस मैच में एक के बाद एक विकेट गिर रहे थे और तो उनके रन भी इस मैच में काफी सुस्त अंदाज में बन रहे थे, मानो ये बल्लेबाज टेस्ट मैच खेल रहे हों। और दोस्तों यही वजह रही कि हैदराबाद के बल्लेबाजों ने 20 ओवर खेलने के बाद केवल 121 रन बनाया था, वो भी 8 विकेट के नुकसान पर। जहां हैदराबाद की तरफ से त्रिपाठी ने 41 गेंदों का सामना करने के बाद 35 रन बनाए थे, तो दोस्तों अनमोल प्रीत सिंह ने भी 26 गेंदों में 31 रन बनाए और दोस्तों इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज इससे ज्यादा रन नहीं बना पाया था। हालांकि आखिरी में आकर अब्दुल समद ने 10 गेंदों में 21 रनों की पारी खेली थी और उनकी वजह से ही हैदराबाद की टीम ने 100 से ज्यादा रन बनाए थे, वरना हैदराबाद की टीम तो 100 रन भी नहीं बना पाती, क्योंकि दोस्तों उनकी बल्लेबाजी इस मैच में इस कदर खराब रही थी कि उनसे इस मैच में छक्के तक नहीं लग रहे थे। जहां इस मैच में kurnalpandeya ने अपनी गेंदबाजी से पूरी इनको बिखेर के रख दिया था, क्योंकि दोस्तों शुरुआती 3 झटके तो उन्होंने ही दिए थे और दोस्तों ये झटके मिलने के बाद तो हैदराबाद की पूरी टीम पूरी तरह बिखर गई थी। और दोस्तों इस मैच में kurnalpandeya ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए अपने 4 ओवर में केवल 18 रन दिए थे और 3 बड़े विकेट अपने नाम किए थे। तो दोस्तों अमित मिश्रा जो काफी लंबे समय बाद क्रिकेट में वापसी कर रहे थे और दोस्तों उनकी उम्र भी 40 साल है, ऐसे में दोस्तों उनका प्रदर्शन इस मैच में काफी कमाल का रहा और उन्होंने अपने 4 ओवर में केवल 23 रन देकर 2 विकेट अपने नाम किए थे और दोस्तों उन्होंने एक शानदार कैच भी पकड़ा था। तो रवि बिश्नोई ने 1 विकेट लिया था और यश ठाकुर को भी 1 विकेट हाथ लगी थी।
और जब इसके बाद लखनऊ की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो उनकी शुरुआत इस मैच में कमाल की रही। हालाँकि 35 रन के स्कोर पर काइल मेयर्स केवल 13 रन बनाकर फैजुल फारी की गेंद का शिकार बन गए थे। हालाँकि काइल मेयर्स इस मैच में कुछ ज्यादा कमाल नहीं दिखा पाए थे, क्योंकि दोस्तों इस मैच में लखनऊ को जीतने के लिए बेहद ही कम रन बनाने थे। हालाँकि इसके बाद दीपक हुड्डा भी केवल सात रन बनाकर भुवनेश्वर की गेंद का शिकार बन गए थे। लेकिन इस मैच में कप्तान राहुल बेहद ही संभल कर बल्लेबाजी कर रहे थे, क्योंकि दोस्तों इस मैच में लखनऊ को जीतने के लिए ज्यादा रन नहीं बनाने थे और उन्हें खाली संभल के बल्लेबाजी करने की जरूरत थी और इस वजह से वो संभल कर बल्लेबाजी कर रहे थे। तो इस मैच के सुपरस्टार kurnalpandeya जब बल्लेबाजी करने उतरे तो उन्होंने बल्ले से भी अपना जलवा बिखेर दिया था, क्योंकि दोस्तों उन्होंने इस मैच में न केवल तेज बल्लेबाजी करी और उन्होंने केवल तेईस गेंदों में चौंतीस रन बना दिए थे और लखनऊ की जीत में एक अहम भूमिका निभाई थी। हालाँकि इसके बाद kurnalpandeya चौंतीस रन बनाकर आउट हो गए थे। तो दोस्तों इसके बाद आदिल रशीद ने लखनऊ को बैक टू बैक दो बड़े झटके देकर klrahul और रोमारियो शेफर्ड को आउट कर दिया था। जहाँ राहुल 35 रन बनाकर आउट हुए थे तो शेफर्ड अपना खाता नहीं खोल पाए थे। हालाँकि इसके बाद निकोलस पूरन जो शानदार फॉर्म में चल रहे थे वो बल्लेबाजी कर रहे थे और इसके बाद उन्होंने सोलहवें ओवर की आखिरी गेंद पर छक्का जड़कर इस मैच में लखनऊ को पांच विकेटों से जीत दिलवाई। और दोस्तों लखनऊ की टीम ये मुकाबला काफी बड़े अंतर से जीती है, जहां लखनऊ की टीम ने ये मैच पांच विकेट से तो जीता ही है और तो और चार ओवर पहले जीता है, जिससे उनको काफी बड़ा फायदा हुआ है। जहां लखनऊ की टीम ये मैच जीतकर पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर पहुंच गई है और उनकी नेट रन रेट भी काफी बेहतर हो गई है। जहां लखनऊ ने तीन मैच खेले हैं तो उन्हें दो में जीत तो एक में हार मिली है और वो चार पॉइंट के साथ पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर है। तो हैदराबाद का हाल एकदम बेहाल हो गया है, क्योंकि उन्हें दोनों ही मैचों में हार मिली है और उनकी नेट रन रेट सबसे खराब हो गई है। और इस हार के बाद हैदराबाद की मालकिन काफी ज्यादा परेशान मैदान पर नजर आ रही थी। ऐसे में दोस्तों आपको इस आईपीएल में सबसे फेवरेट टीम कौन सी है? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।